तो यहाँ पे हमने Sharekhan का ऐप ओपन कर लिया है। आपको इसमें ऑप्शंस बाय करने तो नीचे ट्रेड एंड कोड पे क्लिक करें, फिर डेरिवेटिव्स पे क्लिक करें। अब डेरिवेटिव्स पे क्लिक करेंगे तो आपको nifty, bank nifty और कॉल पुट देखेगा। आपको कॉल लेना है, कॉल यानी सी, पुट यानी पी। nifty और bank nifty में भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको लाइव एक एग्जांपल देके देखता हूँ कि मैंने अगर telegram पे आपको बोलता हूँ तो आपको कैसे करना है। अब मैंने आपको लेट से दिखाता हूँ, मैं आपको bank nifty पे हम गए, हमारी चैनल bank nifty पे। अब देखिए मैंने इसमें लिखा है थर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का सीई ऐड करें वॉच लिस्ट में, सीई यानी कि कॉल, तो कॉल पे आपका ऑप्शन है। अब सेम टाइम मैं आपको ऑप्शन दिखाता हूँ पीई का, थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का पीई ऐड करें, तो आप पुट पे चले जाइए और उसमें ढूंढ लीजिए जो मैंने आपको बोला है। अब मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का पीई मैंने आपको बोला है वॉच लिस्ट में ऐड करो, तो पुट पे हम गए। अब इसमें आपको बहुत सारे अवेलेबल है, लेकिन मैंने आपको यही बोला है थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड का, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके आप मार्केट वॉच पे क्लिक करें। मार्केट वॉच पे क्लिक करने पे आपको ऑप्शन आएगा कि क्रिएट न्यू मार्केट वॉच। मेरा ऑलरेडी क्रिएटेड है ट्वेंटी फोर नवंबर, तो मैं अभी उसमें ही ऐड करूंगा, आप खुद का बना लीजिए। अब देखिए मेरा ये ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है उसमें, क्योंकि मैंने डाल के रखा है ये वाला पी वॉच लिस्ट में। तो आप देखेंगे कैसे, बैक जाइए और नीचे मार्केट वॉच दिख रहा है उस पर क्लिक कीजिए। तो मार्केट वॉच पे क्लिक करेंगे तो आपको ऊपर आ जाएगा कि आपका ये कौन सा पी आपने जो भी रखा होगा वॉच लिस्ट में वो आ जाएगा। अब ट्रेड कैसे करना है, लेट से अब मैं आपको लेट से बोलता हूँ telegram पे कि थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का पी बाय करें। नहीं नहीं देखिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कैसे मैं बोलता हूँ आपको। थर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का सी मैंने दिया था, अब मैं आपको उस ऐसे बोलूँगा कि ये वाला थ्री एटी से थ्री एटी फाइव के रेंज में बाय करें, तो आपको जाना है तुरंत। और समझो ये नहीं है, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ सिर्फ। इस पर क्लिक करेंगे, बाय पे क्लिक करेंगे, बाय करेंगे, फिर ये नॉर्मल ऑर्डर जो आपको दिख रहा है ऑर्डर टाइप में, उसका ब्रैकेट ऑर्डर करेंगे, ठीक है। अब नीचे जाएंगे, क्वांटिटी वन लॉट है, वन लॉट में ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी आती है। अब टू लॉट करोगे तो फिफ्टी हो जाएगी, फिर बढ़ जाएगी, फोर लॉट करोगे तो हंड्रेड हो जाएगी। तो आपको वन लॉट रखना है आपके इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे। एक लॉट करीब आठ हज़ार के आसपास आता है। अब प्राइस में जैसे मैंने आपको बोला टू ट्वेंटी पे बाय करो, तो टू ट्वेंटी पे आपको बाय करना है। और स्टॉप लॉस टारगेट आपके ऊपर है कि वैसे स्टॉप लॉस मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि तीस पॉइंट के आसपास नीचे रख देना चाहिए। जैसे अभी वो तो मैं आपको कभी मेंशन कर दिया करूंगा। अभी जैसे टू ट्वेंटी चल रहा है तो आप रखेंगे वन नाइन्टी का स्टॉप लॉस या वन नाइन्टी फाइव का स्टॉप लॉस, चलो। और बुक प्रॉफिट भी आप चालीस चालीस पॉइंट के आसपास ऊपर रख दीजिए, वो हम बाद में मॉडिफाई कर लेंगे जब ट्रेड चल रहा होगा हमारा। वो अभी मैं आपको सिखाता हूँ मॉडिफाई कैसे करना है। चालीस पॉइंट ऊपर यानी दो सौ बीस में लिया, चालीस पॉइंट ऊपर दो सौ साठ में मैंने टारगेट रखा, प्लेस ऑर्डर करके कंफर्म कर दूंगा। फिलहाल मैं नहीं कर रहा, तो देखो ठीक है, समझ आ गई आपको। दो सौ बीस में आपका जब आएगा भाव ऊपर जैसे दिख रहा है तो आपका ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। फिर जब आपका टारगेट या स्टॉप लॉस आएगा तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। अभी इनके आपको देखेंगे कैसे कि आपका पोजीशन क्या चल रहा है। रिपोर्ट्स में जाएंगे, नीचे ऑर्डर बुक पे क्लिक करेंगे डेरिवेटिव्स के, तो उसमें आपको यहाँ दिखेगा आपके ऑर्डर्स क्या हैं। नेट पोजीशन में जाएंगे तो आपको दिखेगा कि प्रॉफिट लॉस क्या चल रहा है आपका। टोटल एमटीएम या टुडेज टोटल एमटीएम में आपको दिखेगा आपका अभी प्रॉफिट लॉस क्या चल रहा है। ठीक है, समझ आ गई आपको इतनी सी बात। अब जैसे मैं आपको ये बोलता हूँ कि 408 जा चुका है 380 में लिया था 408 जा चुका है, काइंडली बुक प्रॉफिट्स, होल्ड मत कीजिए। तो अब आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे जो आपको ऑर्डर दिखेगा नेट पोजीशन में ही आपको दिखेगा आपका स्ट्राइक प्राइस लिया हुआ, उस पर आप क्लिक करेंगे तो मॉडिफाई ऑर्डर करके एक ऑप्शन आएगा मॉडिफाई, तो वो उस पर क्लिक करते ही आपको एक ऐसा पेज दिखेगा। रुको मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसा आपको जाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आपको ऐसा आ जाएगा जैसा अभी खुला हुआ है, ठीक है। और नीचे आपने जो लगाया होगा प्रॉफिट एंड लॉस वो आपको दिखाएगा। जब आपने 260 लगाया था और one ninety five, one ninety five लगाया था, वो ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। अब लेट से मैं आपको बोलता हूँ कि इसको मॉडिफाई कर दो, 230 में प्रॉफिट बुकिंग कर लो, तो आपको 230 फटाफट प्लेस करना है और प्लेस ऑर्डर कर देना है, समझ गए, कंफर्म कर देना है। तो जब भी 230 आएगा ऊपर प्राइस में तो आपका सेल हो जाएगा। अब सेम में आपको कुछ भी स्टॉप लॉस वगैरह भी मॉडिफाई करना है, लेट से मैं आपको बोलता हूँ 200 में निकल जाओ या 200 का स्टॉप लॉस मॉडिफाई करो, तो आप मॉडिफाई करके कंफर्म कर देंगे तो मॉडिफाई हो जाएगा ऑटोमेटिक। बट मॉडिफाई करने के लिए पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका बाय हुआ है कि नहीं, क्योंकि आपने फुल एग्जीक्यूटेड आएगा ना जब तक ऑर्डर बुक पे, तभी आप ले सकते हैं। आपका ऑर्डर बाय हुआ ही नहीं होगा तो आप मॉडिफाई नहीं कर सकते, ठीक है। बाय हुआ है या नहीं वो आपको एमटीएम में दिख जाएगा, एमटीएम में कुछ आ रहा है मतलब बाय हो चुका है। अब देखिए मैं आपको इसमें बोल रहा हूँ कि करंट मार्केट प्राइस पे एग्जिट कर लीजिए, सपोज कि करंट मार्केट जो भी मार्केट चल रहा है उस पर एग्जिट कर लीजिए। तो अभी आप देख सकते हैं 221 222 चल रहा है, तो मैं 221 या 222 224 जो भी चल रहा है उस पर रख के मैं प्लेस ऑर्डर कर दूंगा, कंफर्म कर दूंगा, तो मॉडिफाई होके जो करंट भाव चल रहा होगा हमने रखा होगा उसमें निकल जाएगा, ठीक है। समझ आ गया आपको, प्रॉफिट नज़दीक हो या लॉस नज़दीक हो उसके बेसिस पे। अब इसमें आप देखेंगे तो आप अगर आपने आपका वो टारगेट या स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा तो आपका टोटल एमटीएम में से रिमूव होके टोटल बीपीएल या टुडेज टोटल बीपीएल में आ जाएगा, समझ रहे हैं। एमटीएम में से निकल जाएगा और बीपीएल में आ जाएगा, और टुडेज टोटल बीपीएल या टोटल बीपीएल में आ जाएगा। यानी समझ लेना कि आपका कोई नेट पोजीशन ओपन नहीं है, सब क्लोज हो चुके पोजीशन, ठीक है। और आइए आपका वॉच लिस्ट, आपको इसमें कुछ ऐड या रिमूव करना है तो भी आप कर सकते हैं। मैनेज स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे, फिर कोई भी आपको स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करके डिलीट करना हो तो भी आप कर सकते हैं। किसी को भी कोई क्वेरी हो तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर भी दिया हुआ है, कॉल करके भी पूछ सकते हो। और हमारा telegram ज्वाइन करने की लिंक दी हुई है नीचे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है।